हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? तो एक बार फिर से मैं लेके आ गया हूं आप लोगों के लिए workshop calculation and science की बैक टू बैक क्लास, जिसमें आपको मैं बताने वाला हूं 10 इंपॉर्टेंट क्लास, मतलब बस 10 क्लास और करें पूरा full revision workshop calculation and science का। जी हाँ, आप सभी सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स के लिए, आप जितने भी किसी भी ट्रेड के हैं, ठीक है, आप सभी सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स के लिए workshop calculation and science की ये 10 क्लासेस जो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होने वाली है। ये MCQ series जिसमें हम लोग टू, टू मतलब फाइव जीरो मीन्स ढाई सौ MCQ प्रश्नों की सीरीज़ जो है शुरू किए हैं। और आज हम लोग workshop calculation and science में अपना Friction चैप्टर जो कि आपका फर्स्ट मॉड्यूल है उसके एक क्लास हो चुकी है, ये नेक्स्ट क्लास उसी पे बेस्ड आज हम लोग फिर से शुरू करने चल रहे हैं। तो शुरू करते हैं पूरी फुल एनर्जी के साथ और पहली क्लास की तरह आपके लिए विद एक्सप्लेनेशन MCQ questions. लेकिन उससे पहले आपसे एक मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो स्टूडेंट्स इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए, आपको खोजना ना पड़े कि थर्ड लेक्चर कहाँ है, ठीक है। तो थर्ड लेक्चर के लिए अगर आपको, अ, जो है कहीं लिंक नहीं चाहिए, आपको मतलब किसी से लिंक शेयर्ड लिंक नहीं चाहिए, तो आप डायरेक्ट इसको सब्सक्राइब करिए, आपको खुद लिंक मिल जाएगी आपके यूट्यूब चैनल पर, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, लेकिन उस थोड़ा एक देखिए इसमें आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो कि फर्स्ट क्लास में बच्चों ने मुझसे बोला, इस वजह से मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। हाँ, अगर आप किसी भी ट्रेड के हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, आप किसी भी ट्रेड के हैं और आपका सेकेंड ईयर का एग्जाम अभी होने वाला है, तो आपका ट्रेड थियरी का जो पेपर है उसमें 40 क्वेश्चंस आएंगे और वो 100 मार्क्स के होंगे, ठीक है। सिमिलरली इसी तरीके से workshop calculation जो कि आप पढ़ रहे हो इन 10 क्लासेस में, आप कंप्लीट मैं आपको पूरा बता दूंगा, ठीक है। तो workshop calculation and science के आपके आएंगे 20 क्वेश्चन स्टूडेंट्स और 20 क्वेश्चन में 50 मार्क्स आपको मिलेंगे, जिसके लिए आपको 45 मिनट्स का टाइम रहेगा, ठीक है। ओवरऑल आपका एक सीबीटी पेपर होगा, एक ही ऑनलाइन पेपर में आपको 135 मिनट का टाइम दिया जाएगा, जिसमें आपका 150 मार्क्स का, अ, क्वेश्चन रहेगा और 60 क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। तो 60 प्रश्नों के लिए आपको 135 मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। तो सभी सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स के लिए ये इन्फॉर्मेशन है, ध्यान से इसको समझ लीजिए। आप किसी भी ट्रेड के हैं, आप सबके लिए ये इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। चलिए तो आ-, और ट्रेड थ्योरी में क्या है, तो ट्रेड थ्योरी आपकी जो रिस्पेक्टेड ट्रेड थ्योरी, अगर आप मशीनिस्ट के हैं तो मशीनिस्ट की ट्रेड थ्योरी, फिटर के हैं तो फिटर की, इलेक्ट्रीशियन के हैं इलेक्ट्रीशियन के, जिस भी ट्रेड के हैं आप उसकी ट्रेड थ्योरी आएगी 40 क्वेश्चन, ठीक है। उसके लिए भी आप चैनल पे देख सकते हैं, जिनकी ट्रेड थ्योरी की क्लासेस पढ़ी हुई हैं वो लोग अच्छे से पढ़ सकते हैं, क्योंकि सारी क्लासेस इसी तरीके से वेल एक्सप्लेनेशन के साथ MCQ मैंने करवाया है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं अपना नेक्स्ट को, जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन पे चलते हैं। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स वो है क्वेश्चन नंबर 21 से, क्योंकि 20 तक तो हो ही गया था फर्स्ट क्लास में, आज हम लोग 21 से स्टार्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना ये फर्स्ट क्वेश्चन।
Which lubricant system employs oil holes in the machines. फिर से सुनो, कौन सा स्नेहक प्रणाली, मतलब कौन सा lubricant प्रणाली मशीनों में तेल के छिद्रों को नियोजित करती है? ठीक, तो ध्यान से सुनना, आपके 21 का ए आंसर बिल्कुल सही है। मैं बताता हूँ क्या है, पहले आप ध्यान से सुनो। कभी-कभी होता क्या है कि आपके मशीन के कुछ पार्ट्स होते हैं जहाँ पे, जैसे मान लिया यहाँ पे बैरिंग है, ठीक है, यहाँ पे आपकी बियरिंग है, जिसको आप हिंदी में बैरिंग बोलते हो सीधे सीधे, ठीक है, बैरिंग बोलते हो ना, जिस पे ये व्हील घूमती रहती है। तो मान लिया यहाँ पे जो बेयरिंग है, इस बैरिंग में आपको ऑयल डालना पड़ता है। तो क्या होता है स्टूडेंट्स कि एक छोटा सा होल होता है इस जगह पे, ऊपर साइड पोर्शन पे, ठीक है। तो वहाँ पे आप क्या करते हो कि एक जो आपके निप टाइप की जो वो होती है जिसमें ऑयल फिलअप रहता है, lubricant ऑयल, तो क्या करते हो कि आप इस निप से, ठीक है, इसमें क्या करते हो, बूंद बूंद इसके अंदर गिराते हो, तो ये पूरा का पूरा इसके अंदर फैल जाता है। तो जो ये मेथड है ना स्टूडेंट्स, इसको हम लोग कहते हैं ग्रेविटी फीड सिस्टम। क्या बोलते हैं? ग्रेविटी फीड सिस्टम, ठीक है, इसको कहते हैं gravity feed system. Gravity feed system इसलिए बोला जाता है कि देखो ये अंडर ग्रेविटी मतलब गुरुत्वाकर्षण के बल की वजह से ये अपने आप नीचे चला जाता है। मतलब जो तेल की बूंदें हैं, जो lubricant ऑयल की जो बूंदें हैं, वो धीरे धीरे अपने आप इस मशीन के बैरिंग में फैल जाता है, इसमें फैल जाता है, ठीक है, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं ग्रेविटी फीड सिस्टम, ठीक है। तो ये क्या है, एक तरीके से ऑयलिंग करने का उस पार्ट पे जहाँ पे आप हाथ से ऑयलिंग नहीं कर पाओगे, आपको इस तरीके से एक छोटे से, इसको क्या बोलते हैं हिंदी में कुप्पी बोला जाता है वैसे यहाँ पे देहाती भाषा में, ठीक है। तो <laughs> यहाँ पे आप इसको डालोगे तो ये यहाँ पे इस तरीके से फैल जाएगा इसके अंदर, ठीक है। तो मशीन के उस पार्ट्स में जहाँ पे lubricant करने की ज़रूरत होती है और इस मेथड का यूज़ करते हैं, तो इस तरीके के मेथड को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रेविटी फीड सिस्टम, ठीक है। उसके अलावा फोर्स फीड सिस्टम भी होता है जिसमें एक पंप सेट होता है, ठीक है, एक उसमें पंप लगा होता है जिससे प्रेशर से उसमें किसी भी पार्ट पे जो है हम लोग प्रेशर से ऑयलिंग करते हैं। स्प्लैश फीड में क्या होता है, स्प्लैश फीड में होता है छींटे मारना। तो उस, उस जगह पे जिस भी जगह पे हमें lubricant करना होता है वहाँ पे स्प्रे टाइप का करते हैं, जैसे स्प्रे होती है ना वो उस तरीके की होती है। इस तरीके से वेलोसिटी फीड भी होता है। आगे देखते हैं, तो फिलहाल इसका आंसर कौन सा था, ए आंसर बिल्कुल सही है। मैंने आपको बताया कि ये क्या कहना चाह रहे हैं। इनका कहना है lubricant system employs oil holes. Oil hole यही इसी को कहते हैं, ये जो जगह बनी हुई ना इसको कहते हैं ऑयल होल, ठीक है। जो छेद छिद्र बना हुआ है ये ऑयल होल है, ठीक है। इसमें ऑयल डालते हैं तो ये lubricant जो है बैरिंग पे चला जाता है, ठीक है। इस तरीके से इसका आंसर है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। फिर से बोला गया है जो ये फिगर बना हुआ है बताओ कि ये किस टाइप का सिस्टम है। What is the name of the lubricant system. इस lubricant, ये जो lubricant सिस्टम आपको आप फिगर दिख रहा है ये किस टाइप का है। तो बच्चों ये जो है आपका जो है ये बी टाइप का है, ठीक है।
ये है आपका बाती फ़ीड, ठीक है, हिंदी में बाती फ़ीड बोलते हैं, ठीक है, विक फ़ीड होता है, विक फ़ीड होता है, तो विक फ़ीड मेथड है। ध्यान से इसको देख लो, इस फिगर को, ये जहाँ भी आपको दिखेगा तो ध्यान से समझ लेना, ये विक फ़ीड lubricant सिस्टम है। अच्छा, lubricant सिस्टम क्या है ये तो आप समझ रहे हो ना, ऐसा तो नहीं कि आप यही नहीं जान पा रहे हो कि lubricant मशीनों के उस पार्ट्स पे, ठीक है, जो भी मशीन है, किसी भी टाइप की मशीन हो सकती है, मशीनों की, जैसे आप फिटर के हैं तो आप खराद मशीन पे ऑयलिंग करते हो ना, ऑयल देते हो उसके मूव मूव करने वाले पार्ट्स पे, तो उनके मूव करने वाले पार्ट्स पे जो आप ऑयल देते हो उसके कई मेथड हैं। एक तो ग्रेविटी से, एक होता है विक के विक फीड से, ठीक है, एक ऑयल कप होती है उससे मैनुअली आप स्क्रू पे डायरेक्ट हाथों से लगा देते हो, तो कई तरीके की ऑयलिंग सिस्टम है। तो ऑयलिंग करते क्यों हो, जिससे उस जगह पे लुब्रिकेशन बढ़ जाए, वो चिकना हो जाए वो जगह, तो उस पर Friction क्या लगे, कम लगे। ध्यान से सुन लो, इसका जो मेन पर्पस है ऑयलिंग का वो क्या है, Friction को रिड्यूस करने के लिए, ठीक है बच्चों, Friction को कम करने के लिए, किसको, Friction को, मींस घर्षण बल को कम करने के लिए हम लोग lubricant ऑयल यूज करते हैं। तो फिलहाल ये जो आपका फिगर है वो विक फीड है, ठीक है। Question number 23, question number 23 में आपसे बोला गया है which is used to reduce the friction. बताओ जरा, तो अभी तो मैंने बोला कि किस क्या यूज करोगे Friction रिड्यूस करने के लिए, तो क्या आप केरोसिन ऑयल यूज करोगे, मिट्टी का तेल? नहीं। पेट्रोल? नहीं। वाटर, पानी? बिल्कुल नहीं भाई, ये तो एकदम गलत है, ठीक है। डी lubricant यूज करोगे, स्नेहक यूज करोगे, है ना बच्चों। ठीक, देखो ये लास्ट ऑप्शन में स्नेहक, यही तो चर्चा हो रही है कितनी देर से, अभी जस्ट अभी तो बताया मैंने कि स्नेहक यूज करते हैं किस लिए, to reduce the friction, reduce the friction मतलब घर्षण बल को कम करने के लिए। हिंदी में आप लोगों ने ये देखो पढ़ रहे हो यहाँ पे, मशीन के पुर्जों में घर्षण को कम करने के लिए क्या यूज करते हैं, स्नेहक यूज करते हैं, ठीक है। अगला question, question number 24, question number 24 में आपसे बोला गया है which is the main purpose of using the lubricant oil in engine moving part. Engine के मूव करते हुए पार्ट में lubricant ऑयल का क्या यूज है, इंजन के चलने वाले पुर्जों में स्नेहक तेल का उपयोग बताइए। तो स्नेहक तेल के उपयोग जब आप करते हो बच्चों तो इसका तो एक ही काम होता है, आप जानते हो कि ये Friction को क्या करता है, ये घर्षण को, घर्षण बल को क्या करता है, कम कर देता है, ठीक है। कम करने के लिए हम लोग lubricant ऑयल यूज करते हैं। तो जब आप घर्षण बल इसका कम कर दोगे तो क्या मशीन में क्या फायदा होगा, मशीन में जो ऊष्मा उत्पन्न हो रही थी, जो मशीन गर्म पड़ जा रही थी घर्षण बल की वजह से, वो क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा। तो जब ये कम हो जाएगा बच्चों तो मशीन पे आप जितना भी इनपुट दे रहे हो, ध्यान से सुन लो, अगर ये आपकी मशीन कोई मोटर है, अगर इसमें घिसने वाला काम कम है तो जितना भी आप इनपुट दे रहे हो, जितनी भी इनपुट शक्ति दे रहे हो बच्चों, वो पूरी की पूरी शक्ति ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ पहुँच जाएगी, आउटपुट पे किसी दूसरे फॉर्म में पहुँच जाएगी, ठीक है। तो जो इनपुट पावर आप दे रहे हो, जो भी आप इनपुट पावर दे रहे हो, वो आउटपुट पे ज़्यादा से ज़्यादा मिलेगी। कहने का मतलब यहाँ पे जो लॉस होगा बच्चों, ऊष्मा के फॉर्म में जो लॉस होगा वो बहुत कम हो जाएगा, ठीक है, बहुत कम हो जाएगा, ठीक है। तो जो लॉस होगा, जो क्षय होगा, ऊर्जा का जो क्षय होगा वो क्या होगा, कम होगा, ठीक, समझ गए। तो बस यही होगा। अच्छा, जब इनपुट देने के बाद अधिक आउटपुट मिले तो इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मतलब होता है मशीन की दक्षता क्या हो गई, मशीन की दक्षता बढ़ गई, इफिशियंसी, ठीक है, इफिशियंसी क्या हो गई, इंक्रीज हो गई, ठीक, बढ़ गई, इफिशियंसी क्या हो गई, बढ़ गई। तो जरा देखो इसमें आंसर कौन सा है, आंसर नंबर ए क्या बिल्कुल सही है, दक्षता बढ़ाने के लिए, हाँ तो बिल्कुल सही मायने में तो क्या है, घर्षण को कम करने के लिए होता है, ठीक है। तो लेकिन, लेकिन ये है कि ये है कि दक्षता भी इससे क्या होगी, बढ़ेगी। लेकिन जो सही आंसर है, आप मुझे बताओ कि जो इसका सही आंसर है वो क्या ये होगा या फिर आपका ये होगा। देखो मैंने आपको यहां तक इसलिए बताया जिससे आपको समझ में आया कि ये भी होता है, लेकिन बच्चों जो इंजन ऑयल में lubricant डालते हैं वो एक्चुअल में करता क्या है, तो वो घर्षण को कम कर देता है। अच्छा, जब घर्षण कम हो जाता है तभी तो ये सारी प्रक्रिया होगी। घर्षण कम हो जाएगा तो जो ऊष्मा उत्पन्न हो रही थी वो कम उत्पन्न होगी, ठीक है, ये घट जाएगा। तो जब घट जाएगा तो जितनी इनपुट दे रहे हो ऊष्मा के फॉर्म में जो भी यहाँ से ऊर्जा, अ, अलग डायरेक्शन में जा रही है जो अपने काम की नहीं है वो कम हो जाएगी, तो आउटपुट ज़्यादा मिलेगा, ज़्यादा मिलेगा तो दक्षता बढ़ जाएगी, ठीक है। तो दक्षता भी बढ़ती है, घर्षण बल कम हो जाता है। लेकिन आंसर आप बी मानोगे क्योंकि मेन काम जो lubricant ऑयल का है वो घर्षण को कम करना ही है, ठीक है। जो lubricant ऑयल का जो मेन काम है वो घर्षण को कम करना है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 25, क्वेश्चन नंबर 25 में बोला गया है which is the correct statement. बताओ इसमें सही कथन कौन सा है। पहला है स्नेहक जंग को रोकने के लिए कार्य करता है, स्नेहक एक मोहर के रूप में कार्य करता है, स्नेहक ईंधन के रूप में कार्य करता है, या फिर स्नेहक एक फिल्टर के रूप में कार्य करता है। चलो बता दो इसी बात पे, जरा सोचो। तो इसमें जो सही आंसर है बच्चों वो है A answer, lubricant act to prevent corrosion, ठीक है। याद करो अगर, अगर lubricant ऑयल यूज करते हो, ठीक है, lubricant ऑयल यूज करते हो, बिल्कुल आपकी बात मैं मानूंगा कि सर अभी तो आपने घर्षण कम करने के लिए बोला है, तो सही बात है, घर्षण कम करने के लिए ही यूज करते हैं, करने के लिए उपयोग करते हैं। लेकिन साथ ही साथ lubricant से जो कोरोजन होता है, मतलब जो मुर्च, मुर्चा लगता है, जो, जो, जो है जंग जो लग जाती है बच्चों, जंग भी तो नहीं लगती, क्योंकि एक तरीके का ये क्या होता है, lubricant एक तरीके का क्या है, ऑयल है। तो आप जहां भी आप जान रहे हो कि जहां पे भी आप किसी भी मशीन के पार्ट पे जब ऑयलिंग करते हो तो उसको क्या करते हो, कोरोजन को कम करने के लिए। कहने का मतलब ये जो जंग है, ये जो जंग लगी है उस जगह पे जंग लगने से बचाने के लिए, जंग से बचाव हो जाता है, जंग से बचाव, के लिए, समझ पा रहे हो, जंग से बचाव के लिए क्या यूज करते हैं हम लोग, ऑयल यूज करते हैं। और ऑयल किस टाइप का, lubricant ऑयल, तो Friction भी कम हो जाता है और जंग से बचाव भी हो जाती है, ठीक है। तो आंसर आपको पता चल गया, आंसर कौन सा था भाई, आंसर ए नंबर था, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन 26 नंबर, 26 पे आपसे बोला गया है what cause the efficiency of the machine by maintaining the lubricant, मतलब स्नेहक बनाए रखने के, बनाए रखने से मशीन की दक्षता क्या हो जाती है। याद करो अभी जस्ट मैंने एक्सप्लेन किया था, तो बढ़ जाती है, इतना तो आप समझोगे ही, बिल्कुल सही है ना, बढ़ जाती है। फिर से दिखाऊं क्या वो वाला क्वेश्चन, कहाँ पे था, कहाँ पे था, कहाँ पे था, कौन सा था भाई, कौन सा था, कौन सा था, हम्म, आ गया, हाँ ये देखो भाई, lubricant ऑयल यूज करोगे Friction कम होगा, Friction कम होगा तो ऊष्मा कम होगी, ऊष्मा कम हो जाएगा तो जो शक्ति आप जो भी पावर इसको इनपुट दे रहे हो, इनपुट पावर जो दे रहे हो वो आउटपुट पावर में ज़्यादा कन्वर्ट होगा और लॉस क्या होगा, कम हो जाएगा। तो जब लॉस बच्चों कम हो जाएगा तो निश्चित रूप से आउटपुट बढ़ जाएगा, ये आउटपुट बढ़ जाएगा, तो जब आउटपुट बढ़ जाएगा तो जो आपकी दक्षता है वो क्या होगी, ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी, ठीक है। तो जरा बता दो इसी बात पे आंसर क्या है, तो आंसर हो जाएगा बढ़ जाएगी दक्षता। समझ रहे हो, इफिशियंसी is equals to, जब भी कोई पूछे इफिशियंसी क्या है, दक्षता क्या है, तो बोलोगे output power upon input power. हम्म, ठीक है, आउटपुट अपॉन इनपुट, ये ओ लिखा है, आउटपुट अपॉन इनपुट पावर, शक्ति बोल लो, ठीक है, इफिशियंसी मीन्स दक्षता। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है आपका, इसमें बोला गया है कि बताओ इसमें से ये जो फिगर है वो किस टाइप का है। अभी मैंने आपको एक, एक जगह बोला था कि भैया एक पंपिंग, अ, सिस्टम से भी हम लोग ऑयलिंग करते हैं, मतलब lubricant को किसी भी पार्ट तक भेजते हैं, ठीक है। तो जहां पे आसानी से नहीं जाता है उस जगह पे हम लोग ये चीज यूज करते हैं, जिसको कहते हैं T handle pressure gun. T handle pressure gun किस काम में आती है, फॉर लुब्रिकेशन, मतलब स्नेहक के लिए प्रयुक्त उपकरण का नाम क्या है, तो नाम है स्व, sorry T handle pressure gun. देखो ये देखो ये जो ऐसे करके बना है ना, ये पूरा का पूरा ये और ये, इसकी वजह से इसका नाम पड़ गया है टी, ठीक है। और प्रेशर क्यों, तो जब इसको आप इसमें घुमाते हो ऐसे ऐसे करके, जब इसको इस तरीके से आप घुमाते हो तो घुमाने की जो प्रक्रिया, ध्यान से देखो, जब इसको ऐसे ऐसे आप घुमा देते हो इस डायरेक्शन में ऐसे, ठीक है, यहाँ से ऐसे घुमाने लगोगे इसको, हैंडल को इस पकड़ के इसको, तो ये क्या होगा, धीरे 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 ये अंदर की तरफ जाए, तो अंदर जाने लगे तो जो इसके अंदर ऑयल है ना स्टूडेंट्स, ये जो ऑयल है वो आगे की तरफ फोर्सली जाने लगेगा, ठीक है, समझ पा रहे हो। तो इस तरीके से ये क्या है, टी हैंडल प्रेशर गन है, ठीक है, याद रखना इसको ढंग से, ठीक है। तो ये lubricant कराने के काम में आती है स्टूडेंट्स, ठीक है। चलो आगे देखते हैं भाई, आगे है क्वेश्चन नंबर 28। तो क्वेश्चन नंबर 28 में आपसे बोला गया है, क्वेश्चन नंबर 28 में कहा गया है which principle of lubricant lubrication can be employed, मतलब ये जो है आपका ये क्या है, देखो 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 भाई, आपको मैंने अभी बताया था कि ये कैप है, ठीक है, ये जो है ऊपर कैप लगी हुई है, ठीक है। तो कैप लगी हुई है तो कहने का मतलब ये है कि जब एक तरीके से ये होल है, भाई ये क्या है, ये है होल, ठीक है, ये है छिद्र। तो अगर ये छिद्र है तो आप, आप जो है ऑयल इसके अंदर सीधे डाल सकते हो, lubricant ऑयल आप इसके अंदर सीधे डाल सकते हो। क्यों भाई, क्यों ऐसा क्यों? जब आप सीधे डालोगे वो सीधे डाउन चला जाएगा, तो जब सीधे ये नीचे ही चला जाना है इसको, तो इस तरीके के सिस्टम को क्या बोलते थे, इस तरीके के सिस्टम को, lubricant सिस्टम को क्या बोलते थे, इसको कहते थे ग्रेविटी। क्यों? क्योंकि ड्यू टू गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से जा रहा है। तो ये क्या है, ग्रेविटी फीड सिस्टम है। ध्यान से समझ लो, जिसके ऊपर एक होल इस टाइप से बना हो बच्चों, ठीक है, उसमें आप ऑयल डायरेक्ट डालोगे और ये क्या हो जाएगा, इस होल के माध्यम से इसमें नीचे चला जाएगा। इसको कहते हैं हम लोग ग्रेविटी फीड सिस्टम। गुरुत्वाकर्षण बल के वजह से ये नीचे चला जाता है, आपने भेजा नहीं, आपने प्रेशर नहीं दिया, केवल आपने ड्रॉप इसके अंदर बस ऐसे ऐसे डाल दी, तो ये धीरे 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 अपने आप नीचे फैल जाता है मशीन के पार्ट्स में, इसीलिए इसका नाम ही है ग्रेविटी कंट्रोल, सॉरी ग्रेविटी, ठीक है, फीड सिस्टम। चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29। तो क्वेश्चन नंबर 29 में है आप लोगों के लिए, which way the coolant acts as a lubricant. कह रहे हैं कि शीतल, अ, शीतलक किस प्रकार स्नेहक के रूप में कार्य करता है। तो भाई एक बात बताओ, पहले तो आप ये समझो कि, कि जैसे, जैसे मैंने कहा ना कि जो आपके मोटर व्हीकल्स का जो इंजन होता है, या फोर व्हीलर के इंजन की भी बात कर रहे हैं, तो स्टूडेंट्स जो इंजन में lubricant ऑयल पड़ा होता है, जो मोबिल ऑयल पड़ा होता है, जिसको आप देसी भाषा मोबिल ऑयल बोल रहे हो, वो lubricant ऑयल करता क्या है, तो आप ध्यान से समझ लो। अभी तक आपको मैं बोलता आया हूँ और हालाँकि मैं वो भी बोल रहा था, लेकिन अभी आप समझो फिर से कि lubricant जो होता है वो आपके घर्षण को कम करता है, ठीक है ना, Friction को, Friction को कम करता है, इतना समझ गए, कम करता है। तो अगर Friction को ये कम कर देगा स्टूडेंट तो उससे क्या फायदा होगा, जो आपका इंजन है, ठीक है, जो आपका ये इंजन है वो क्या करता है, मतलब चाहे इंजन बोल लो चाहे कोई भी पार्ट बोल लो, एक तरीके से वो जो हीट प्रोड्यूस होती है, हीट को कम कर देता है, हीट को कम, कम बनने देता है, हीट कम हो जाती है, हीट को कम करता है, ठीक है। तो हीट कम करेगा तो क्या होगा, जो आपका इंजन है, ठीक है, जो आपका इंजन है, इंजन है, मोटर इंजन है, इंजन क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली कूल चलने लगेगा, ठंडा चलने लगेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो देखो lubricant ऑयल का भाई काम तो है कि ये Friction को कम करता है, तो Friction को कम तो करता है, लेकिन उसी के साथ साथ आप ये बोल सकते हो कि ये इंजन को क्या कर देगा, इंजन को ठंडा कर देगा। तो lubricant ऑयल अगर ना हो तो आप देखो, आप मोबिल ऑयल अगर ना हो आपके इंजन में तो किस तरीके से इंजन इतना तेजी से गर्म पड़ जाता है, अगर आप उसको दौड़ा दो जब चार पाँच दस किलोमीटर तो इंजन एकदम से गर्म पड़ जाता है और फिर वो उस जो है बेकार हो जाता है, इंजन सीज हो जाता है, ठीक है। तो उसको कूल रखने के लिए बच्चों मोबिल ऑयल का होना जरूरी है, ठीक है। तो एक तरीके से जो lubricant ऑयल है जो आपका मोबिल ऑयल है वो क्या काम करता है, Friction को कम करता है, और Friction के कम होने की वजह से इंजन ऑटोमेटिकली ठंडा हो जाता है। अच्छा, Friction कम कहाँ करता है? तो जो इंजन का जो पिस्टन सिलेंडर होता है ना स्टूडेंट्स, इंजन का, इंजन के कितने पार्ट्स हैं भाई? पिस्टन लगा हुआ है, ठीक है, पिस्टन लगा है, सिलेंडर है, तो पिस्टन सिलेंडर आपस में एक दूसरे को आ, से आ, जो है चिपकते हुए ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते रहते हैं, ठीक है। तो जब ये इंजन चलता है तो पिस्टन सिलेंडर में घर्षण बल उत्पन्न होता है, तो ये जो Friction है इसको कम कर दो, मतलब इसको लेस कर दो, और लेस तभी आप कर पाओगे जब इसके अंदर मोबिल ऑयल पड़ा होगा। तो जब lubricant ऑयल होगा तो तब तो आप कम कर लोगे, नहीं तो ये Friction बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करने लगेगा, ठीक है, समझ पा रहे हो? तो ये है इसकी कहानी, समझ गए? अगर नहीं समझ आया तो फिर से थोड़ा रिप्ले करो, हालाँकि मैंने इतने आसान वर्डों में बोला है, आपको समझ में आ जाना चाहिए स्टूडेंट्स, ठीक है। तो अब आंसर पढ़ते हैं जरा। धूल, धूल ले जाने के लिए नहीं भाई, बिल्कुल गलत बात है। गर्मी दूर ले जाने के लिए, हाँ ये हो सकता है, इंग्लिश में पढ़ो तो ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। To carry away the heat, to carry away the heat मतलब हीट को गायब करने के लिए। ले जाने का मतलब ये नहीं कि वो खुद लेके आता है, नहीं, वो ले जाता है, वो ये कह रहे हैं ले जाता है, ठीक है, गर्मी दूर ले जाने के लिए, ठीक है। गर्मी दूर कैसे होगी? क्योंकि आपने lubricant ऑयल डाला तो Friction हो गया कम, Friction हो गया कम तो इंजन चलने लगा ठंडा, ठीक है। तो जब इंजन ठंडा चलने लगा तो फिर हो गया काम अपना, ठीक है। चलो आओ क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं। इसमें बोला गया है what is the force required to move a body of mass one thousand. इनका कहना है एक बॉडी है जिसका द्रव्यमान है m बराबर है एक हजार किलो, ठीक भाई मान लिए, चलो अच्छी बात है, मान लिए। उसके आगे पढ़ो, if the coefficient of friction is, मतलब इसमें म्यू की वैल्यू भी इन्होंने दे दिया है, म्यू की वैल्यू दिया है कितना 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 जीरो पॉइंट फोर। ध्यान रखना इसकी कोई यूनिट नहीं होती, ठीक है। अच्छा, जिसकी यूनिट नहीं होती ध्यान रखना कि वो क्या होते हैं, friction upon normal reaction R. ये भी, इसकी भी यूनिट न्यूटन ही है बच्चों, इसकी नॉर्मल रिएक्शन की भी यूनिट न्यूटन, इसीलिए इसकी कोई यूनिट नहीं। जो भी अनुपात से निकलता है जो भी भौतिक राशि, उसकी कोई यूनिट नहीं होती, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, घर्षण गुणांक, घर्षण गुणांक ही कहते थे ना, ठीक है, गुणांक, ठीक है, घर्षण गुणांक बोलते हैं इसको, ठीक। चलो इंग्लिश में बोलेंगे तो कोफिशिएंट ऑफ Friction, ये आपको पता है। दो चीजें आपको दिया है क्वेश्चन में, आपको दिया है m की वैल्यू एक हजार के जी, ठीक है, और एक चीज देखो यहाँ पे दिया है one K G equals to ten newton, आप मानो तो one K G equals to ten newton है, तो बताओ कि कितना वेट है इसका, तो डब्ल्यू इक्वल्स टू हो जाएगा बच्चों वन थाउजेंड, जो वेट होगा जो न्यूटन में, तो सॉरी वन थाउजेंड बोलना था, one thousand K G multiplied by ten, तो अगर टेन से मल्टीप्लाई करो तो इनका कहना, इन्होंने कहा है ना assume one K G equals to ten newton, तो अगर आप न्यूटन में इसको बदल दो तो उसको हम लोग कहते हैं वेट, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, दस हजार न्यूटन हो जाएगा, और उसको अब द्रव्यमान नहीं बोलेंगे, उसको बोलेंगे वेट। कहने द्रव्यमान का मतलब होता है, मैं फिर से बताता हूँ आपको, इसका मतलब होता है द्रव्यमान है ये एम और वो केजी में लिखते हैं हम लोग। ये वेट है बच्चों, ठीक है, ये क्या है? ये वेट है, कहने का मतलब ये इंग्लिश में मास है आपका, ठीक है, और ये वेट है, वेट मीन्स होता है भार, ठीक है, याद रखना, और भार हमेशा न्यूटन में लिखा जाता है, ठीक, न्यूटन होती है इसकी यूनिट। तो जो ये वेट है बच्चों वो आ गया एक हज़ार न्यूटन। चलो मान लिए भाई। अब मुझे बताओ कि अगर इसका वेट, मतलब जो नीचे की तरफ इसका जो वेट है वो एक मतलब दस हजार है, तो ऊपर की तरफ जो नॉर्मल रिएक्शन होगा आर, वो क्या हो जाएगा? तो वो आर जो होगा वो जस्ट डब्ल्यू के ही बराबर होगा। तो जो डब्ल्यू की वैल्यू है उस हिसाब से आर हो गया, तो इसका मतलब ये हुआ दस हजार न्यूटन, ठीक भाई, मान लिए, चलो अच्छी बात है। अब इनका कहना है चलो बता दो इसी बात पे कि स्थानांतरित कह रहे हैं द्रव्यमान को, द्रव्यमान के पिंड को स्थानांतरित करने के लिए आवश्यक बल कितना लगेगा, आवश्यक बल कितना लगेगा, तो जितना Friction इसका रोकेगा, कहने, अच्छा एक बात बताओ, जैसे आप इधर की तरफ बल लगाना चाहते हो एफ, तो जितना घर्षण बल आपको रोकेगा उतना ही तो, तो घर्षण बल कितना रोकेगा, घर्षण बल रोकेगा म्यू आर। अच्छा म्यू आर कैसे, तो म्यू की वैल्यू तो 0.4 पता है आपको, आर कैसे, तो एक दस हजार पता है आपको, तो जरा जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा चार हजार न्यूटन। तो आंसर नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर से सुन लो मैं क्या कह रहा हूं, आपने क्या निकाला, देखो क्वेश्चन में दिया है द्रव्यमान, क्वेश्चन में दिया है म्यू, ठीक है 0.4, ठीक है। आपको निकालना क्या है, घर्षण बल निकालना है। बच्चों जब घर्षण बल निकालना होता है तो देखो अगर ये दिया है घर्षण बल निकालना है तो आर आपको पता होना चाहिए। आर क्या है, अभिलंब प्रतिक्रिया है, और आर की वैल्यू हमेशा जो नीचे की तरफ, इसको मैं मिटा दूं, अब आप समझ गए इसको कि द्रव्यमान की यूनिट क्या होती है, द्रव्यमान की यूनिट होती है केजी, ठीक है, इसको कहते हैं द्रव्यमान, ठीक है, द्रव्यमान है। तो नीचे की तरफ क्या लगता है, भार लगता है, तो जो ये भार की जो वैल्यू है वही आर की भी वैल्यू है। कैसे आप, अब ये एक्शन रिएक्शन है, एक दूसरे के एक्शन रिएक्शन है बच्चों, न्यूटन के थर्ड नियम से जो डब्ल्यू की वैल्यू है वही ये, तो मतलब डब्ल्यू की वैल्यू are के ही बराबर होगी अगर ये स्थिर है तो, ये रुकी हुई है तो, ठीक है। तो, तो इसीलिए हमने क्या मान लिया कि जो आर की वैल्यू है वो डब्ल्यू के बराबर ही होगी। अब आप तो पता है ना कि म्यू पता है, आर पता है, तो Friction फोर्स तो निकाल ही सकते हो। अच्छा Friction फोर्स जितना रोकेगा बॉडी को उतना ही बल तो आपको लगाना पड़ेगा। फिर से मैं समझा देता हूं कि सर पूछ रहा था बल, आप निकाल रहे हैं घर्षण बल, ये क्या लॉजिक है? लॉजिक ये है कि जैसे आप हो, इसको खींच रहे हो, आप एक इंसान हो और यहाँ से खींच रहे हो इसको पकड़ के, तो बल लगा रहे हो इस द्रव्यमान पे, तो जितना ये घर्षण बल आपको रोकेगा उतना ही बल तो लगाना पड़ेगा। तो चलो पता करते हैं ना कि कितना रोकेगा, तो ये आपको इस तरीके से निकालना होगा। तो आपका आंसर हो गया ए आंसर बिल्कुल सही, ठीक है, समझ पा रहे हो पक्का एकदम ढंग से मजेदार तरीके से। चलो आओ इसी बात पे फिर लाइक करो, ठीक है। <laughs> चलो थर्टी वन, What is the coefficient of friction, इनका कहना है कोफिशिएंट ऑफ friction मतलब म्यू पूछ रहे हैं। इफ द फोर्स इज इतना, इनका कहना है कि म्यू बताओ, हिंदी में ही पढ़ता हूँ। यदि 34 किलोग्राम द्रव्यमान के एक पिंड को स्थानांतरित करने के लिए 30 न्यूटन का बल लगाना पड़ता है, आवश्यक है, और मान लो कि 1 किलोग्राम का मतलब है 10 न्यूटन, तो बताओ घर्षण गुणांक कितना होगा। म्यू पूछा जा रहा है आपसे, बोला गया है कि द्रव्यमान m जो है बच्चों वो है 34 किलोग्राम, ठीक है, द्रव्यमान m दिया है, स्थानांतरित करने के लिए कह रहे हैं, करने के लिए 30 न्यूटन का बल लगाते हैं। तो कहने का मतलब इन्होंने बल बता दिया कि इस, इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए, जैसे ये द्रव्यमान है, इसको इधर ले जाने के लिए बल F की वैल्यू इन्होंने 30 न्यूटन लगाया है। द्रव्यमान का जो इसका है वो है 34 किलोग्राम, ठीक है। अब इसको बल इतने से लगा रहे हैं। अब इनका कहना है तो बताओ घर्षण के, घर्षण गुणांक का मान क्या होगा। तो घर्षण गुणांक का मान सीधे सीधे आप ये समझो कि म्यू is equals to होता है friction force upon capital R, ठीक, समझ गए बात। तो friction force upon capital R होता है, तो अगर घर्षण मतलब इस ये निकालना है तो आपको यहाँ क्या पता होना चाहिए, यहाँ आर पता होना चाहिए और friction फोर्स पता होना चाहिए। तो जरा बता दो कि आर की वैल्यू कितनी है। भाई friction फोर्स तो हमें पता है, कैसे पता, क्योंकि जितना बल लगा रहे हो उतना ही पीछे की तरफ घर्षण बल लगेगा। ये तो, ये तो एक कथा की तरह सुन ही रहे हो आप कब से। तो जो ये friction फोर्स है वो इसी बल के बराबर होगा, क्योंकि 30 न्यूटन के बल से आप खिसका रहे हो किसी बॉडी को, जमीन पे आप खिसका रहे हो किसी बॉडी को, तो कितना घर्षण बल लगेगा, 30 ही लगेगा, क्योंकि घर्षण बल हमेशा अप्लाइड फोर्स के बराबर ही होगा। और जो है कहने, कहने का मतलब अब तो यहाँ फिलहाल कम हो जाएगा, लेकिन खिसकाने के लिए जो घर्षण बल होगा अब इसके बराबर यहाँ पे माना जाएगा। क्यों? क्योंकि जब आप खिसका रहे हो तीस न्यूटन से, इसका मतलब तीस न्यूटन से इसको रिएक्शन कोई दे रहा है। यहाँ तो आप तीस लिख लोगे, अच्छी बात है, थर्टी हो गया। आर क्या लिखोगे, आर, तो आर के लिए मैंने बताया था कि जितनी डब्ल्यू की वैल्यू होगी वही हमारी आर की वैल्यू होगी, मतलब अभिलंब प्रतिक्रिया की जो वैल्यू है वो भार के ही बराबर होगी। तो भार का मतलब क्या होता है, एम इंटू जी। तो एम इंटू जी का मीनिंग क्या है भाई, थोड़ा बता दो। तो एम की वैल्यू तो हमको पता है, द्रव्यमान तो पता है चौंतीस। अब इनका कहना है कि एक के जी बराबर दस न्यूटन, तो दस से गुणा कर दो तो ये हो जाएगा तीन सौ चालीस न्यूटन, ठीक। अब इसको ले आके यहाँ रख लो। तो जब आर, अच्छा जो डब्ल्यू है वही क्या है आपका, वही आर है। ध्यान रखोगे इस बात को, जो डब्ल्यू है वही आर है। क्यों? अभी तो पिछले क्वेश्चन में बताया कि आर की वैल्यू जस्ट डब्ल्यू के ही बराबर होगा न्यूटन थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इसका मतलब हुआ कि आर की वैल्यू आपकी आ गई तीन सौ चालीस, समझ पा रहे हो, आपकी वैल्यू आ गई तीन सौ चालीस। अब जरा इसको कैलकुलेट कर लो इसी बात पे, तो आपका आंसर आ जाएगा। तो मेरी तो मैथ्स वीक है भाई, आपकी तेज हो तो आप डायरेक्ट करोगे, ठीक है। मैं तो कैलकुलेटर का यूज़ करूंगा, तो चलो कैलकुलेटर में यूज़ करता हूँ, थ्री फोर जीरो से डिवाइड करता हूँ और बच्चों ये आता है आपका zero point zero Eight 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 two three. देखो जरा यहाँ है क्या, तो ज़ीरो पॉइंट एट एट, ये चार अंक में अगर आप देखो तो zero point, zero point zero eight eight का मतलब यही आंसर ये लगभग ठीक है आपका बैठ रहा है, है ना। हाँ जीरो पॉइंट नहीं यार, ये नहीं है, ये नहीं, सी, सी आंसर बिल्कुल आपका सही है। Zero point eight five seven लगभग नियरली आपका सही आंसर हो जाएगा। तो थर्टी वन का आपका कौन सा आंसर सही है बच्चों? सी आंसर बिल्कुल आपका सही हो गया, ठीक है। नियरली आंसर तो यही सही है ना आपका, भले हम लोगों की वैल्यू दूसरी आई है लेकिन लगभग नियरेस्ट तो यही है, तो आप नियरेस्ट भी मानोगे, ऐसा नहीं कि आपकी यही वैल्यू एकदम करेक्ट आ जाएगी, क्योंकि पॉइंट के बाद थोड़ा बहुत वेरिएशन चलता है, ठीक है। तो म्यू की वैल्यू आपकी आ गई इतनी, ठीक है। तो आपका ये हो गया answer, answer number C is the correct one, ठीक। आ गया समझ में? चलो आगे देखते हैं। आगे है how much force is required to move an object of weight 20 KG। अच्छा यहाँ पे लिख देते हैं वेट 20 केजी, बट ये वेट तो आपको कंफ्यूज करने के लिए है, एक्चुअल में बच्चों ये मास है, ठीक है। जहाँ पे केजी की बात होती है, केजी में, केजी में जो चीज़ें बोली जाती है वो मास है, वेट तो हमेशा न्यूटन में होता है स्टूडेंट्स, ठीक है, न्यूटन में होता है। कोई बात नहीं, इनकी लैंग्वेज को हम लोग समझ लेंगे। ट्वेंटी के जी है, ठीक है। If the value of M, अच्छा एम नहीं है ये म्यू है, ठीक है। तो ध्यान से देखो थर्टी टू में जो म्यू की वैल्यू है वो है आपकी जीरो पॉइंट टू फोर, ठीक भाई, इसकी कोई यूनिट नहीं होती इसलिए हम समझ गए कि एम नहीं ये म्यू है, ठीक है। उसके अलावा इन्होंने कहा है वेट, लेकिन वेट नहीं, आप एम मान के चलो इसको, एम है आपका ट्वेंटी के जी बच्चों, ठीक है, तो ट्वेंटी के जी एम है। अब ये कह रहे हैं कि बताओ, कह रहे हैं यदि एम द्रव्यमान मतलब एम का, यदि म्यू का, म्यू है ये, म्यू का मान इतना हो तो 20 किलोग्राम भार वाली वस्तु को स्थानांतरित करने के लिए कितना बल लगाना पड़ेगा। तो बल पूछ रहा है भाई 20 किलोग्राम, ये 20 किलोग्राम का है, 20 केजी का है। अब आपको बताना है, ठीक है, कि कितना बल आपको यहाँ लगाना पड़ेगा। तो भाई जितना घर्षण बल इसको रोकने की कोशिश करेगा, जितना घर्षण बल इसको इधर रोकने की कोशिश करेगा बच्चों, उतना ही बल लगाना पड़ेगा। अच्छा घर्षण बल क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन पे डिपेंड करता है और नॉर्मल रिएक्शन डिपेंड करता है डब्ल्यू पे, तो चलो जरा बता दो भाई कि डब्ल्यू की वैल्यू क्या होगी। तो डब्ल्यू की वैल्यू इन्होंने पहले से बोला है कि 20 केजी है, लेकिन इन्होंने डब्ल्यू वो नहीं बोला, मास बोला है, तो इसमें मल्टीप्लाई कर दो जी का। क्यों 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 भाई, वो इसलिए क्योंकि W is equals to होता है बच्चों m into जी। तो अगर m की वैल्यू आपको पहले से पता है 20, तो g की वैल्यू आप 10 मान लो। समझ रहे हो g क्या है? G है गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्व सॉरी गुरुत्वीय त्वरण 10 मान लो। वैसे सही वैल्यू क्या होती है? 9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, सही वैल्यू तो ये होती है, लेकिन आप 10 मान लो, ये हो जाएगा 200। ठीक, समझ पा रहे हो? तो W हो गया आपका 200 न्यूटन, समझ गया, 200 न्यूटन हो गया बच्चों। हालांकि आंसर केजी में ही आ रहा है, चलो केजी में बदल लेंगे, आपको सही प्रॉपर तरीका है मैं अभी समझा रहा हूँ, ठीक है। W समझ गए आप।
अभी मुझे बताओ कि अगर आपको पता करना है कि what is the force required, कितना फोर्स की जरूरत पड़ेगी, तो जितना फ्रिक्शन बल की जरूरत पड़ेगी, तो फ्रिक्शन की वैल्यू तो आप जानते हो क्या होता है, म्यू इंटू आर। तो म्यू की वैल्यू तो आपको पता है 0.24, आर की वैल्यू अभी पता चल जाएगी क्योंकि जितना होगा डब्लू उतना ही होगा आर, तो यही तो आर के बराबर है, तो आर की वैल्यू यहाँ पुट करो, ठीक है, तो आर की वैल्यू हो जाएगी बच्चों 200। तो जब 200 से इसमें गुणा करोगे तो मुझे तो मैथ्स आती नहीं, तो मैथ्स आती नहीं तो मैं क्या करूँगा कि इसमें सीधे अपने कैलकुलेटर को निकालूँगा और गुणा कर लूँगा, तो ये आएगा बच्चों 48, ठीक है, तो ये 48 आएगा। तो ये जो फ्रिक्शन फोर्स है ये इतने न्यूटन आएगा, इसी को हम लोग बल भी बोलेंगे कि हमको भैया इतने बल की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। लेकिन अगर बल किलोग्राम में भी दिया है, वैसे इतना गंदा क्वेश्चन है कि बल किलोग्राम में कैसे निकल सकता है भाई, बल तो न्यूटन में ही निकलेगा, 48 न्यूटन बल होता है, लेकिन अगर इन्होंने केजी में पूछा ही है, इनकी जिद ही है, तो इसमें वही गुरुत्वीय गुरुत्वीय त्वरण से फिर से डिवाइड कर देंगे तो हो जाएगा 48 डिवाइडेड बाई स्मॉल जी, मतलब 48 डिवाइडेड बाई 10, मतलब हो जाएगा 4.8 के जी। समझ पा रहे हो? अगर जी से डिवाइड कर दो, अभी जी से मल्टीप्लाई किए थे, अब डिवाइड कर दो, समझ पा रहे हो? इस वजह से आपका आंसर नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में है आपके लिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखो फिर इसी टाइप का question number 33, what is the weight of an object, यही पढ़ता हूँ। यदि घर्षण गुणांक कितना है तो किसी वस्तु का भार 30 ग्राम के बल द्वारा कितना स्थानांतरित करना पड़ेगा, कितना स्थानांतरित करना पड़ेगा तो हो जाएगा भैया एफ की जो वैल्यू है वो फ्रिक्शन फोर्स के बराबर होगी। मैंने कहा ना फ्रिक्शन फोर्स के बराबर होगी, अगर आपको निकालना है तो म्यू आर होगा, और म्यू का मतलब तो दिया है इसमें 0.0125, और आर की वैल्यू क्या दिया है, तो बच्चों फिर एक बार मैं आपको फिर से कथा सुनाता हूँ कि अगर ये नीचे W है तो ऊपर की तरफ R होगा और R की वैल्यू W के ही बराबर होगी, और W का वैल्यू उन्होंने दे रखा है 30 किलोग्राम, ठीक है। हालाँकि ये 30 किलोग्राम W नहीं है, ये मास है, याद रखना, सही कॉन्सेप्ट दिमाग में बैठा के चलो। वेट तो हमेशा न्यूटन में होता है बच्चों, न्यूटन में होता है, तो किलोग्राम भार जो ये लिखते हैं, है ना, केजी वेट लिखना चाहिए, केजी वेट, केजी वेट या तो लिखो तब इसको लिख सकते हो, किलोग्राम भार, ठीक है। इन्होंने केवल किलोग्राम लिखते हैं, किलोग्राम भार लिखो तो माना जा सकता है कि हाँ इसकी यूनिट है। मतलब ये याद रखो कि केजी वेट, किलोग्राम भार अगर आप लिख रहे हो तब भी इसकी यूनिट सही है, लेकिन आप किलोग्राम नहीं लिख सकते, कोई बात नहीं। लेकिन यहाँ पे इन्होंने डब्ल्यू में लिया, हम डब्ल्यू में ही सारा आंसर निकाल देंगे, डब्ल्यू के थर्टी रखते हुए, तो थर्टी से जरा मल्टीप्लाई करो, तो मुझे मैथ्स तो आती नहीं, ठीक है, मुझे मैथ्स तो आती नहीं है, तो मैथ्स आती नहीं तो मैं क्या करूँगा, मल्टीप्लाई कर लूँगा, और बच्चों इसका आंसर आ जाएगा आपका, भाई आंसर तो कुछ गलत आ रहा है, कितने से मल्टीप्लाई करना था, थर्टी से, ठीक है। फिर से पढ़ें क्या, द्वारा कितना घर्षण बल इतना है, वस्तु के भार के द्वारा बल द्वारा कितना, तो बल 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 की वैल्यू जो है इसमें, हाँ चलो भाई ठीक है, 125 से करना था, गलत हो गया क्या शायद, zero point one Zero one two five, zero one two five, ठीक है, zero zero one two five multiplied by thirty, multiplied by thirty, तो तीन सौ पचहत्तर आ रहा है, इसमें कोई आंसर मैच नहीं कर रहा है, ये कैसे भाई? Weight of an object of the moving body by force of इतना, ओके सॉरी, गलत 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 गलत, इसमें इन्होंने ये नहीं कहा है भाई, इन्होंने सीधे सीधे ये कह दिया है। आप फिर से देख लो एक बार, फिर से पढ़ते हैं, चलो सॉरी। कह रहे हैं what is the weight of an object, इन ये तो वेट ही पूछ रहे हैं, ये डब्ल्यू ही पूछ रहे हैं कि बताओ कितना होगा। अगर क्या दिया है इन्होंने, अगर ये कह रहे हैं कि ये थर्टी के जी के बल से खींच रहे हैं, तो थर्टी के जी के अगर एफ आप लगा रहे हो तो फ्रिक्शन फोर्स भी आप पे कितना लगा, फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू हो गई बच्चों तीस के जी। अब के जी में ही ले लो, इनकी मर्जी है के जी में आपसे करवाना, हालाँकि किलोग्राम भार आप लिखो तो ज़्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। तो ये डब्ल्यू पूछ रहे हैं, तो भाई म्यू दिया है आपको, म्यू की value zero point zero one two five, ठीक है, म्यू दिया है। आपसे पूछ रहे हैं आर की वैल्यू, क्योंकि आर जब आप निकाल लोगे तभी आप डब्ल्यू निकाल पाओगे। तो आर की वैल्यू होती है, क्या होती है आर की वैल्यू, आर की वैल्यू होती है एफ बाई म्यू। कहाँ से आया, एफ is equals to होता है म्यू आर, तो अगर आर निकालना है तो एफ बाई म्यू करना होगा, ठीक है, यहाँ से आया ये। चलो तो कर दो इसी बात पे, तो एफ की वैल्यू तो आपको पता है थर्टी, और इसकी भी वैल्यू आपको पता है zero point one two five, इस तरीके से। तो इसको सॉल्व करते हैं, मैं कर रहा था गुणा और करना था डिवाइड, कोई बात नहीं, ठीक है, point zero one two five, तो ये हो जाएगा बच्चों चौबीस सौ, ठीक है, चौबीस सौ इस आपका आंसर हो जाएगा। जानते हो ये क्या है, ये पूछा इन्होंने आर, आर की वैल्यू ही डब्ल्यू है, तो इनका कहना है चौबीस सौ के जी। आया क्या आंसर? हाँ डी, चौबीस सौ किलोग्राम इसका भार हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखना ये भार नहीं, ये द्रव्यमान पूछ रहे हैं आपसे, ये इन्होंने गलत लैंग्वेज यूज किया है, ठीक है, कोई बात नहीं, इनको पनिशमेंट नहीं दे सकते क्योंकि ये राजा हैं और हम लोग को पढ़ना है, ठीक है। <laughs> चलो ठीक है, thirty four, question number thirty four, what is the <clears throat> what is the angle of inclination if the weight of body is इतना, is in equilibrium value of M, मतलब म्यू की वैल्यू। अब ध्यान से सुन लो भैया, म्यू की वैल्यू उन्होंने दिया zero point five seven seven three, ठीक है। एक inclined plane है, कहने का मतलब एक तिरछा, यदि डेढ़ सौ किलोग्राम का भार सम मतलब संतुलन में है, मतलब कहीं हिल डुल नहीं रहा है, म्यू की वैल्यू उन्होंने दे रखा है, मान है उसका इतना, तो बताओ झुकाव कोण कितना होगा। तो झुकाव कोण ध्यान से सुन लो, अगर फिसल नहीं रही है और झुकाव कोण का मान है कितना, हाँ वही पूछ रहे हैं, ये झुकाव कोण पूछ रहे हैं आपसे कितना होगा, ठीक है। तो जब ये जस्ट सरकने वाली होगी फ्रिक्शन ऊपर की तरफ लगेगा, और जस्ट सरकने वाली कंडीशन में ही जो स्लाइडिंग एंगल होगा, ये जो एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन है वो स्लाइडिंग एंगल बोला जाता है, और वो सीधे सीधे बच्चों टेन थीटा लिख दिया जाता है। तो भैया म्यू is equals to, हालाँकि ये थीटा क्या होता था जरा बताना, तो थीटा होता था angle of friction, Angle of friction. लेकिन ध्यान से सुन लो कि ये जो angle of friction है वो एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन के ही बराबर हो जाता है, एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन के ही बराबर हो जाता है। कहने का मतलब ये है कि ये जो झुकाव कोण है, हिंदी में लिखूं क्या, हिंदी में लिखता हूं चलो। Angle of friction मतलब हुआ घर्षण कोण। याद है क्या है घर्षण कोण? नहीं तो पहली क्लास देखो, अगर नहीं याद तो पहली क्लास देखो, आपकी पनिशमेंट है, नहीं बताऊंगा, जाओ। घर्षण नहीं, घर्षण नहीं, झुकाव कोण। झुकाव कोण मतलब ये है एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन, झुकाव कोण, ठीक है। तो झुकाव कोण के ही बराबर होता है, झुकाव कोण के ही बराबर होता है। ये हमेशा नहीं होता, ये तब की कहानी है, थीटा बराबर इतना होता है जब जस्ट ये खिसकने वाला हो। तो अभी तो फिलहाल इसकी कंडीशन यही है क्वेश्चन के अनुसार, तो फिर आप म्यू को आप टेन थीटा सीधे लिख सकते हो। तो अगर आपको म्यू निकालना है बच्चों, तो म्यू मीन्स घर्षण गुणांक, अगर नहीं, अगर आपको घर्षण कोण निकालना है तो आप ये जान लो कि आपके पास एक फॉर्मूला है mu is equals to tan theta, जहां थीटा क्या है, चाहे आप एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन बोल लो, चाहे angle of friction बोल लो, जो भी बोलना चाहो बोल लो, वो दोनों बराबर ही हैं, इस केस के लिए बराबर है, क्योंकि इन्होंने कहा है जस्ट सरकने वाला है, ठीक है। हालांकि इन्होंने इससे ऐसा कहा नहीं है, लेकिन मान चलो जस्ट सरकने वाला है, नहीं तो आप नहीं निकाल पाओगे, ठीक है। उसकी यही कंडीशन ही है, भले इन्होंने अधूरा क्वेश्चन दिया है। चलो थीटा की वैल्यू निकालना है आपको, म्यू की वैल्यू आपको दिया है zero point five seven seven three, ठीक है। तो जो, जो थीटा निकालोगे बच्चों, ये आपको कैलकुलेटर से ही निकालना पड़ेगा, इस बार आपकी खुद की इंटेलिजेंसी नहीं चल पाएगी, ठीक है। चलो तो अब आपको मेरी तरह कैलकुलेटर निकालना होगा, और कैलकुलेटर निकाल के जब बच्चों आप सॉल्व करोगे इसको तो 34 का आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर ए। ये होती है 30 डिग्री की वैल्यू, मतलब जब ये इसकी वैल्यू हो जाएगी 30 डिग्री तो मान लेना कि ये जो है तब इतना cofficient of friction होगा, ठीक, समझ में आ रहा है। चलो अच्छी बात है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 35। Question number 35 में है स्टूडेंट्स आपके लिए, कर तो लोगे ना, फिर से कर लो ना, ठीक है। How much force is required to just slide, just slide, just slide बच्चों, जस्ट स्लाइड खिसकाने के लिए horizontal table, okay sorry horizontal table है। इनका कहना है कि बता दो क्षैतिज मेज पर, एक क्षैतिज मेज है, ठीक है, तो मेज का आपको इस तरीके का हिस्सा मैं दिखा रहा हूँ, ऊपर वाला पोर्शन, ठीक है। मेज पे पड़ी 20 किलोग्राम की वस्तु है, ठीक है भाई, मान लिए 20 किलोग्राम की वस्तु है, ठीक है, किलोग्राम की वस्तु है। खिसकाने के लिए कितना बल लगाना पड़ेगा, तो चलो देखते हैं, मान लेते हैं बल एफ लगाना पड़ रहा है। यदि मीटर 0.2 हो, मीटर नहीं, यदि म्यू, म्यू 0.2 हो, ठीक है, यहाँ सही लिखा है क्या, if M, हाँ if M, ये एम है, ये एम है, ठीक है, एम मीन्स म्यू है, ये म्यू है, म्यू म्यू म्यू, ठीक है। तो अब आपको बताना है कि भैया कितना, तो Friction की जो वैल्यू है बच्चों वो अब आपको समझना है। इनका कहना है 20 केजी की वस्तु है भैया, 20 केजी की है तो बताओ वेट कितना हुआ। सबसे पहले बता दो वेट कितना हुआ, तो वेट हो जाएगा 20 इंटू टेन, दस, दस ले लो, जी की वैल्यू 10 ले लो, तो ये हो जाएगा 200, तो 200 न्यूटन हो गया, ठीक है। वैसे अगर 10 ना लो, केजी केजी में ही सारा खेल खेलना हो तो आप सीधे सीधे 20 ले लो। चलो मान लेते हैं कि 20 है थोड़ी देर के लिए, तो इसका जो नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की तरफ होगा आर, वो भी क्या हो जाएगा भाई, ये 20 केजी हटा देते हैं, आपको मैंने बता दिया कि 20, तो ये भी क्या हो जाएगा बच्चों, ये भी 20 केजी हो जाएगा। अगर ये 20 केजी हो जाएगा तो जरा अब आप बताओ कि भैया Friction कितना होगा, तो Friction तो डिपेंड करता है म्यू आर पे, तो चलो जरा निकाल लेते हैं ना कि म्यू आर है कितना। तो म्यू की वैल्यू तो इन्होंने दे रखा है ना 0.2, और आर की वैल्यू आपको पता है, तो आपने पता कर लिया कि भैया इसकी वैल्यू है 4, तो फोर्स की वैल्यू है 4, तो 4 केजी ही हमारा क्या होगा Friction फोर्स। और Friction फोर्स अगर 4 केजी है तो आपको कितना बल लगाना पड़ेगा, आपको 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 4 न्यूटन का बल लगाना पड़ेगा, ठीक है, 4 केजी का, सॉरी <laughs> 4 केजी का बल लगाना पड़ेगा, न्यूटन होता है, बार बार बता रहा हूं आपको, ठीक है, ध्यान रखना। लेकिन यहाँ पे केजी का खेल खेल रहे हैं, खेलने दो, खेलने दो, कोई कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो 4 केजी का आपको बल लगाना पड़ेगा। Question number thirty six, what is the force required to move the 20 kg object coefficient? Homework, same to same पुराना क्वेश्चन है ये आपके लिए, ठीक है। चलो question number thirty seven, comment section पे उसका अगर आप आंसर दो तो मुझे बहुत खुशी होगी, ठीक है। अभी तक तो मुझे किसी बच्चे ने कमेंट सेक्शन में उसका आंसर नहीं बताया, मतलब जब जो भी मैं क्वेश्चन होमवर्क देता हूं, अगर आप लोग यहाँ देते हैं तो मुझे बहुत खुशी होगी, मैं आपके कमेंट पे जरूर वेरी गुड रिप्लाई करूंगा, एक्सेलेंट रिप्लाई करूंगा अगर आप उसका आंसर बता लोगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स आपके लिए होमवर्क है बच्चों, जरूर कमेंट सेक्शन में बताना अगर आप वहां तक पढ़ते हो तो मुझे भी पता चले ना कि आपने क्वेश्चन नंबर 36 को सॉल्व करके कमेंट सेक्शन में डाला है, ठीक है। तो याद रखना क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स आपके लिए होमवर्क है, जो आंसर रिप्लाई आएगा उस बच्चे के लिए मैं वेरी गुड और एक्सेलेंट का जो है थंब जो है लाइक करूंगा, ठीक है। चलो आओ तो 37 देखते हैं। What is the coefficient of friction for pulling a load, मतलब खींचने के लिए 400 किलोग्राम, ठीक है, 400 KG by force of 40 KG. ओहो हो, कहानी ऐसी है कि इनका कहना है कि भैया जो लोड है वो है 400 केजी का और कितना बल लगाना पड़ता है, फोर्स लगाना पड़ता है 40 केजी, ठीक है। तो आपको दो चीज़ें समझनी, ये W दिया है और आपको ये F दिया है, तो अब आपको इससे दो चीज़ें निकलेंगी, ध्यान से सुनो। अगर F दिया है तो आपको घर्षण बल निकलेगा स्मॉल f, और अगर W दिया है तो आपको निकलेगा कैपिटल R की वैल्यू। तो कैपिटल R भी आप जान गए और स्मॉल f भी जान गए, मतलब Friction भी जान गए। तो कैपिटल आर तो यहाँ 400 है और स्मॉल एफ मीन्स कहने का मतलब घर्षण बल कितना है, 40 है। कैपिटल आर कितना है, 400 केजी और ये है 40 केजी। तो आपको म्यू निकालना तो बाएं हाथ का खेल है, एफ बाई are होता है, तो एफ की वैल्यू है कितनी, 40, और इसकी वैल्यू है 400, तो ये हो गया जीरो पॉइंट कितना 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 कितना, जीरो पॉइंट वन, ठीक है। तो म्यू की वैल्यू हो गई जीरो पॉइंट वन, ठीक है। तो कौन सा आंसर सही है, आंसर नंबर सी बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, आसान सा क्वेश्चन था, ठीक है। चलो question number thirty eight, question number thirty eight में बोला गया है एक क्षैतिज सतह पर 40 किलोग्राम के बल द्वारा 80 किलोग्राम द्रव्यमान, ये भी होमवर्क है, होमवर्क है, होमवर्क है, ये भी आपके लिए करके दिखाना, कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन बोला गया है कि 0.25 के घर्षण घर्षण प्रतिरोध, ठीक है, घर्षण प्रतिरोध क्या है, एक तरीके से घर्षण गुणांक है ये, ठीक है, के विरोध 50 किलोग्राम के एक क्षैतिज बल द्वारा स्थानांतरित किए जाने वाले पिंड का वजन कितना होगा, वजन कितना होगा, वजन कितना होगा, ठीक है, बताओ वजन कितना होगा, डब्लू तो जितना होगा आर वही होगा वजन। अच्छा, क्या घर्षण बल पता है, क्या आपको बल पता है? तो क्या भैया बल पता है? तो बल तो पता है आपको, पचास, पचास के जी का आप बल लगा रहे हो, कैपिटल एफ पचास के जी है, तो स्मॉल एफ निकल जाएगा। और जब स्मॉल एफ निकल जाएगा और आपको म्यू की वैल्यू उन्होंने दे रखा है पहले से, म्यू की वैल्यू उन्होंने दे रखा है 0.25, तो अगर आपको म्यू पता चल गया और आपको घर्षण बल एफ पता चल गया 50 के जी है, ठीक है, जो अप्लाइड फोर्स है वही घर्षण बल है, ठीक है, ध्यान से सुन लो इसको, ध्यान से समझ लो इस चीज़ को, ठीक है। तो एफ पता चल गया तो क्या आर नहीं निकाल सकते? आर निकल जाएगा, बिल्कुल निकल जाएगा भाई, एफ डिवाइडेड बाई म्यू हो जाएगा, तो एफ की वैल्यू है कितनी 50 और म्यू की वैल्यू है 0.25, तो ये हो जाएगा कितना 200। और आर की वैल्यू अगर 200 बच्चों, अगर आर की वैल्यू 200 तो क्या आर को ही हम लोग डब्ल्यू बोलते हैं? तो बिल्कुल सही बात है, तो ये हो गया 200 केजी। कितना आसान क्वेश्चन है, ठीक है। चलो आओ अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 40। कर तो ले जाओगे ना, डर तो नहीं रहे हो, ठीक है, थोड़ा लाइक वाइक कर दो तो समझ में आए कि आपको क्लास समझ में आई है, ठीक है। चलो, what, what will be the approximate angle of inclination of the object if the coefficient of friction is इतना। हो हो हो, अच्छा क्वेश्चन है, आप जानते हो म्यू is equals to होता है टेन ऑफ थीटा, तो म्यू की वैल्यू तो आपको इसने दे रखा है ऑलरेडी और आपसे टेन थीटा पूछ रहा है, तो चलो रख ही देते हैं फटाक से, इसका भी आंसर आपको कैलकुलेटर से ही मिल पाएगा बच्चों। Zero point, zero point eight four है, is equals to हो जाएगा टेन थीटा, तो थीटा की वैल्यू हो जाएगी tan inverse zero point eight four, और अगर मैं कैलकुलेटर का यूज़ कर दूं आपके लिए तो जो इसका आंसर है बच्चों, जो इसका आंसर है वो 40 डिग्री आ जाएगा। हालांकि ये आपके एग्जाम में आने के चांसेस कम है क्योंकि वहाँ कैलकुलेटर थोड़ी होता है, ठीक है, तो ये नहीं आएगा, टेंशन मत लो। क्वेश्चन नंबर 41 और दो क्वेश्चन और हैं बस, इसके बाद आज की क्लास खत्म होती है और 45 मिनट हो भी रहे हैं, चलो कोई नहीं। कह रहे हैं कि बताओ 60 किलोग्राम द्रव्यमान के पिंड को 5 मीटर की दूरी तक ले जाने के लिए किया गया कार्य, यदि, यदि गुणांक, यदि शरीर और विमान के बीच घर्षण गुणांक 0.2 है, ओ हो हो, 0.2 म्यू है, 60 किलोग्राम का द्रव्यमान है, ठीक है, जिसको आप खिसका रहे हो, ठीक है, 5 मीटर दूरी तक ले जाओगे, 5 मीटर की दूरी तक ले जाओगे तो वर्क डन डब्ल्यू पूछा जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि बताओ कार्य क्या होगा। तो आप जानते तो हो कि कार्य बराबर होता है बल गुणे विस्थापन, तो भैया विस्थापन तो दे रखा है इन्होंने, लेकिन ये बताओ कि ये बल कैसे निकालोगे। तो बल निकालने के लिए जो डाटा ये आपको दिया है उसी से आपको बल निकालना है। तो चलो निकालते हैं इसी बात पे। तो भैया <clears throat> जो बल की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी घर्षण बल के बराबर, कैसे पता चला? अगर आप एक बल लगा रहे हो एफ और इसको ले जा रहे हो, इसको कहाँ ले गए आप? दो मीटर की दूर ले गए। इसको कितना खिसका दिया आप? दो मीटर खिसका दिए इधर। तो, तो इस सतह पे घर्षण लग रहा होगा ना, इस सतह पे घर्षण लगा होगा, घर्षण बल हमेशा इसका विरोध करेगा, तो घर्षण बल की वैल्यू होगी क्या? म्यू आर होगी। अच्छा म्यू आर होगी तो फिर आर आएगा कहाँ से? तो आर इस तरीके से आएगा। ध्यान से देखो कैसे, क्योंकि इसका वेट आपको दे रखा है, द्रव्यमान दिया है साठ, तो मान लो वेट है ये साठ के जी, ठीक है, अभी तक मानते आए हो तो इसको भी मानो, ठीक है। तो आर की वैल्यू हो जाएगी सिक्सटी के जी, ठीक है। तो बताओ एफ की वैल्यू कितनी होगी? तो म्यू की वैल्यू दिया है जीरो पॉइंट टू और आर की वैल्यू अब आपको पता ही चल गई सिक्सटी, तो ये कितना हो जाएगा? <clears throat> बारह, ठीक है। तो ट्वेल्व के जी हो जाएगा ये। तो बारह के जी अगर स्मॉल एफ आया है तो इसका मतलब हुआ कि यही बारह के जी एक्चुअल में आपका क्या है बच्चों, यही जो बारह के जी है आपका, वही क्या हो जाएगा, कैपिटल एफ भी हो जाएगा। तो अगर कैपिटल एफ इतना आ ही गया है तो अब बता दो इसी बात पे डब्ल्यू क्या होगा, तो डब्ल्यू की वैल्यू हो जाएगी, कैपिटल एफ की वैल्यू नोट कर लो यहाँ से, यहाँ देखो, यहाँ देखो ये, ये, ठीक है। तो फोर्स की वैल्यू पता चल गई ना, बारह आ गई फोर्स की वैल्यू, और गुणे विस्थापन, तो विस्थापन हो गया पाँच मीटर, तो हो गया ये सिक्सटी, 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 और, और, और यूनिट क्या होगी कोई बताएगा? तो एम के जी होगा, मीटर के जी होगा, याद रखना मीटर के जी होगा, याद रखना, ये मत मार देना, ये गलत आंसर है भाई, वर्क डन होता है मीटर के जी में आंसर आएगा, ठीक। तो सिक्सटी मीटर के जी आंसर होगा, बिल्कुल सही आंसर है आपका, ठीक है। चलो फोर्टी टू, जल्दी जल्दी दो, बस एक लास्ट क्वेश्चन है, डरो मत, लास्ट है, एक ही टाइप के हैं। कह रहे हैं how much will the work done, फिर से वर्क डन की बात कर रहे हैं, लगता है होमवर्क ही जाने वाला है। Moving ten K G object horizontal plane through a distance, हाँ बिल्कुल ये होमवर्क ही है, होमवर्क पे आप वर्क निकालोगे, क्या निकालोगे? वर्क। होमवर्क पे आप निकालोगे वर्क, और वर्क मीन्स कार्य निकालोगे, ठीक है बच्चों। आपको पता है पुराने क्वेश्चन में अभी जस्ट इसके पहले वाले मैंने बताया, ये आपको एफ निकालना है, जब आपको घर्षण बल पता चल जाए तो एफ निकाल लेना, मल्टीप्लाई कर देना दस से और आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। तो ये भी आपका जो है हो गया होमवर्क। चलो forty three number, forty three number पे how much force is required to stop, stop one running in the road of the coefficient of friction tyre and, चलो फोर्स इज रिक्वायर्ड पूछ रहे हैं, फोर्स रिक्वायर्ड बताओ कितने बल की जरूरत पड़ेगी अगर कोई वस्तु इधर की तरफ भाग रही है, ठीक है। तो भाग रही है कितने, कितने ग्राम, कितने केजी की है, एक हज़ार किलोग्राम की है। तो अगर इसको मैं वेट ही मान लूँ जैसा कि अभी तक मानते आए हो, तो आर की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, एक हज़ार ही हो जाएगी। तो एक हज़ार हो जाएगी, तो इसका मतलब कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन पता होता तो काम हो जाता है क्या, जीरो पॉइंट फोर है ना दिया है, जीरो पॉइंट फोर है बच्चों। तो जीरो पॉइंट फोर जो आपका कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है वो पता चल गया, तो आपको एफ निकालने में क्या प्रॉब्लम है, एफ तो आप निकाल लोगे, म्यू आर होता है, तो zero point four into R, R की वैल्यू है एक हज़ार, तो ये हो जाएगा फोर डबल जीरो, चार सौ के जी, चार सौ के जी। तो अब आपको क्या निकालना था, यही तो निकालना है क्या? हाँ यही निकालना है। तो आप बताओ कितना फोर्स लगा रहे हो, तो जितना घर्षण बल होगा उतना ही फोर्स लगाना पड़ेगा, तो ये भी हो गया 400 केजी। तो क्या आंसर आ गया? जी हाँ आंसर आ गया, आंसर नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। और क्या ये लास्ट क्वेश्चन है? बिल्कुल ये लास्ट क्वेश्चन था स्टूडेंट्स। Friction का पूरा का पूरा आपका ये कंप्लीट हो गया दो लेक्चर में, ठीक है। मानता हूँ क्लासेस बड़ी हैं, बिल्कुल सही बात है, लेकिन अगर आपने पढ़ा होगा तो ये पढ़ना इतना हार्ड काम नहीं है, आप आसानी से इसको देख सकते हो, ठीक है। तो ये 50-50 मिनट्स की दो क्लासेस में मैंने आपके 43 क्वेश्चन विद एक्सप्लेनेशन वेल तरीके से मैंने बताया है। और हाँ, जो मैंने आपको दिया है ना होमवर्क, उसका आंसर मुझे चाहिए, कमेंट सेक्शन में चाहिए, ठीक है। तो उसमें बताना, तब फिर मैं उसमें आपको थम्स अप करूँगा, ठीक है। चलो, तो तब तक के लिए जो है आप लोग अब क्या करते हैं कि थर्ड क्लास के लिए वेट करिए, ठीक है। बैक टू बैक तीसरी क्लास भी आपको बहुत जल्दी मिलने वाली है, तब तक आप इसको पढ़ लीजिए फटाफट, एग्जाम नज़दीक है, ठीक है। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए और जो है अब नेक्स्ट क्लास के लिए जो है आप लोग रेडी रहिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।